लॉनियों बच्छों। आज है हमारा EBS का activity day हुआ है। आज हम EBS में activity करने वाले हैं। और activity का नाम मैंने यहां पर लिख और wind powered crane ठीक है wind powered crane wind का मतलब हवा and powered का मतलब हवा से संचारित होने वाले हवा से चलने वाले crane बनाएंगे आज हम तबहुत बड़ा होता है और ये तो अविधे अग्जड़ के लिए की भारे चीजयों को ऑटमेटी चीश उठाने के लिए यह यूज़ होती है यह जमाने उसके हाने के वाशब है तो लिफ्ट हैवी औब्जेक्स को भारी चीज हमें उपर तक पहुचानी हो तो उसके लिए इसका यूज होता था ठीक है तो यह फिक्चर में कुछ ऐसे दिखाई दे रहे हैं तो चलिए अज हम एक विंड पावर्ड क्रेन का एक छोटा सा डेमो बना करेंगे ओके बचों तो यहां पर कुछ मैडिरियल दिखर है आपको यह मैडिरियल से आज हम विंड पावर्ड क्रेन बनाने वाले हैं देखिए यह कार्ड़ बोर्ड टकड़ा है इसके स्क्वाइर में है यह तो यह यहां पर इसके इधर हमने आरपार छेद किया है यह देखिए ठीके इसके नीचे यहां पर यह एक बीचों भी छेद किया तकि इसका चैनलगा सके हम ठीके इसका स्टेंद लगा सके इस तरीके से ठीके अब इसके बाद में दूसरी जो चाहिए हमें वोगरा स्कार इसका पंखा बनाने के लिए आपको देखिए ये भी एक cardboard का टुपड़ा है ठीक है ये भी एक cardboard का टुपड़ा है और ये इसके blades बनाने के लिए size के card है जो मजबूत है इनको हमने ऐसे फसाया ठीक है यहाँ पर इनको हमने ऐसे फसाया और अब ये बन जाएगा हमारा ये बन गया हमारा पंखा ठीक है एक बड़ा पंखा अभी ये तो हम बड़े आकार के होते थे पुराने जमाने में ठीक है जब आधुनिक मशीने नहीं चलती थी उस समय भी इनका यूज किया जाता था तो ये एक हमारा बन गया पंखा इस तरह का ठीक है दूसरी चीज क्या चीए हमें एक ऐसा पतला पाइप चीए और मैंने इसके उपर यहां पर यह धागा बांदा हुआ है ठीक है एक सीरे पर धागा बांद दिया इधार ठीक है और यह आदर शीरा खली छोड़ दिया अभी साद्री सीरे को क्या करना है अभी बताता हूं आपको पहले धागा देखिए धागे का एक सीरा मैंने यहां पर बादा है उसके बाद में धागे का दूसरा सिरा यह देखिए एक छोटी सी टौकरी टाइप में है बास्केट टाइप में है जिसके अंदर कोई भी चीज हम आसानी से रख सकें ठीक है उसके बाद में यह यह चीज ऐसे तयार कर लिए हमने देखिएगा यह च इस तरीके से ठीक है हो गया अब उसके बात ही जो पंखा में बनाए इसके बीचो बीच एक छेद है इस छेद को हमने इस पाइप में डालनां है कि यहां पर ठीक है यह पाइप में डाला और इस तरीके का आपको यह ले मों दीख रहे हैं यह चोटा सा शेप दिख रही है तो अब इसका यूज़ हमें करना है करके देखते हैं चलिए ठीक है तो यह अब हमने इसका model तो इसको थोड़ा उपर उठाना होता था तो यह जो फैन है इसको उल्टे तरीके से गुमाया जाता था और इस फैन को गुमाने के लिए क्या यूज किया जाता था ठीक है क्या यूज किया जाता था नैचुरल तरीके से भी जब विंड मिल की जैसी जो बड़े बड़े पंख्य होते हैं वह अपने आप चलते हैं ठीक है ऐसे ही यह भी चलता था और उसके बाद में अगर देखें आपके सामने यह मारकर है यह मारकर इसके अंदर डालता हू पंखा सेट हुआ और यह देखी आप इस तरीके से चलता था ठीक है नीचे मजदूर लगे होते थे कुछ सामान उतारने के लिए वह इसमें से खाली कर लेते हैं अगर कोई चीज वापिस भरनी होती थी इसमें तो इसके लिए फिर उतना ही ताकत से जैसे मेरे पास स्ट्र लिए देखिए इस तरीके से यह पंखा अगर उल्टा घुमेगा तो यह देखिए अब जैसे उपर फैन चल रहा है उस फैन के उस वज़े से यह अपने आपी निच्यार है ठीक है अब अगर मैं इससे हवा ब्लोग करता हूँ तो यह उपर चला गया ठीक है इस तरह की विंड पावर्ड क्रेन होती थी जो पुराने जमाने से यूज की जाती थी ठीक है बच्चों तो आपने यह देखी कोशिश करें अगर आप किस सब पास मैटीरियल है तो घर बैठे इसको आप बना के देखें थैंक